नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Aushadhi and health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बताएंगे melamet Cream के बारे में। दोस्तों आज हम इस क्रीम के बारे में आपको जानकारी देंगे, इसका इस्तेमाल किन किन रोगों में किया जाता है, इसके इस्तेमाल करने से हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं, इस क्रीम के इस्तेमाल करने से क्या साइड इफ़ेक्ट, क्या नुकसान हो सकते हैं, इसमें कौन सा कंटेंट मिलाकर बनाया गया है और इस क्रीम का इस्तेमाल कैसे करना है, इसे यूज कैसे करना है, हम जो है आपको सारी जानकारी देंगे। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को ज़रूर subscribe करें, क्योंकि इस चैनल पे आपको रोज़ाना दवा, घरेलू नुस्खे और हेल्थ टिप्स संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। दोस्तों melamet Cream जो है आपको एक ट्यूब में 15 ग्राम में मिलेगा और इस 15 ग्राम का जो प्राइस है दोस्तों आपको मार्केट में 85 रुपये 85 रुपये मिल जाएगा। यह जो क्रीम है आपको बहुत ही आसानी से सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। इस क्रीम को जो है यूनिवर्सल ट्विन लैब बनाती है। अब बात कर लेते हैं melamet Cream में कंटेंट कौन कौन से मिले होते हैं। इसमें जो है हाइड्रोक्विनोन, मोमेंटासोन, ट्रोटिनाय, ये तीन ड्रग्स इसमें मिलाए गए हैं। दोस्तों एक बात का जरूर ध्यान दें, आप अगर इस melamet Cream का इस्तेमाल करने जा रहे हैं तो बिना डॉक्टर के सलाह से इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसका इस्तेमाल किन रोगों में किया जाता है और इसके इस्तेमाल करने से हमें क्या क्या फ़ायदे होंगे। melamet Cream का उपयोग जो है चेहरे पे बनी झाइयों को ख़त्म करने के लिए किया जाता है। यह जो है क्रीम चोट की वजह से चेहरे पे निशान बन गए हो या फिर दाग धब्बे हो गए हो, उसको भी दूर करने के लिए किया जाता है। यह चेहरे के सांवलेपन को भी ख़त्म करता है और चेहरे को जो है सुंदर और मुलायम बनाता है। दोस्तों जिसके चेहरे पे दाग धब्बे हो गए हो या निशान हो या झुर्रियाँ हो गई हो, ऐसी समस्या हो, अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे डॉक्टर की सलाह लेकर तो आपको बहुत जल्द लाभ होगा। अब बात करते हैं इसके इस्तेमाल के बारे में, इसे कैसे यूज़ करना है। इसे आप दिन में एक बार रात को सोने से पहले लगाए अपने चेहरे पे। पहले चेहरे को आप अच्छे से किसी अच्छे फेस वॉश से धो लें, उसके बाद इसे हल्का सा चेहरे पे लगा ले और उसके बाद दोस्तों आप इसे सुबह किसी अच्छे फेस वॉश से धो लें। एक बात का ज़रूर ध्यान दें दोस्तों, आप इस क्रीम को लगाने के बाद सूरज की रोशनी में बिल्कुल ना जाए, धूप में बिल्कुल ना जाए, नहीं तो यह आपको नुकसान पहुंचा सकता है। और इस क्रीम को आप आँखों में ना लगाए, मुंह में ना जाने पाए और इस क्रीम को बच्चों से दूर ही रखें। अब बात करते हैं दोस्तों इस क्रीम के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। त्वचा में जलन हो सकती है, खुजली हो सकती है या फिर आपके त्वचा पर रेडनेस, लाल रेडनेस हो सकता है, त्वचा लाल हो सकती है, ऐसी समस्या हो सकती है। अगर आपको ऐसी समस्या लग रही हो तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें।